हाई दोस्तों आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार आज हम एक नया रेसिपी लेके आए हैं ब्रेकफास्ट रेसिपी ये जो टोस्ट है पहुत ही शादिश्ट बनता है और इतना इजी है कि क्या बताऊं हर कोई बना सकता है और इतना टेस्टी है जो टेबिल में लग जाए तो कोई खतम किये बिना टेबिल से हटने वाला नहीं चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं अगर वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक शियर सब्सक्राइब जरूर करना कि हमने ब्रेट का स्लाइसेस लिए हैं और एक काप मिल्क और एक अंडा और सैनेमन पाउडर और ये हनी ठीक है इसी इन सब चीजों से हम आज ये टोस्ट बनाएंगे इतना स्वादिश्ट बनता है कि क्या बता हूं एक बार बनाने का रिक्वेस्ट रहा वीडियो स्कीप ना करें पूरा देखें ये हमने ब्रेट का स्लाइसेस का साइट का हिस्सा निकाल लेंगे ताकि ये साइट का इस을 निकाल लें कि मैंने सालाइसेस का सका हिस्सा निकाल ली हूं आप भी निकालिस्स प्रॉसस से बोल रही हूं। प्रोसेस से बनाए कितना टेस्टी ये टोस्ट बनेगा कि क्या बताओं खाने में बहुत ही स्वाधिस्ट बनेगा इसको हम एक साइड रख देते हैं एक बॉल लेते हैं इसमें हम ये मिल्क डालेंगे और ये अंडा पोड़ के डाल देंगे वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर करना मेरे सारे प्यारे दोस्तों से की रिक्वेस्ट है वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर करना ये नमक हमने डाल दिये हैं ज्यादा मत डाले एक पिंच वहन पिंच नमक डाले और ये सिनेमन पाउडर हाप पे भी हाप टी स्पून डाल दीजिए ताकि अंडा का जो स्मेल होता है ओ ना आए आप इसमें इलाइची आप अपना मर्जी के हिसाफ से डाल सकते हो वैनिला एसेंस भी डाल सकते हो यह सिनेमन पाउडर के जगा में यह हमने थोड़ा सा तेल डाले हैं ज्यादा नहीं एक दम थोड बनाएंगे इतना स्वादिश्ट इतना स्वादिश्ट की क्या बताओं यह हमने घोल तयार करके रखे हैं अच्छे से इसको मिलाए एक दम अच्छे से मिलाए पिर यह जो टोस्ट है ब्रेड है इसको हम इसमें डीप करें अच्छे से डीप करें फिर इसको पैन में चड़ नहीं हम चार्ट प्रेड इकठ्था बनाएंगे रीडिंडी डाले हैं डीप की जिए और भी डैले अच्छे से दिप करें ताकि बहुत ही टेस्टी बने कि ये टोस्ट फ्रेंज टोस्ट बोलते हैं इसको ये टोस्ट में बहुत ही आच्छा लगता है ये पकने दीजिए नही कर फारिये के साथ पकाये ज्यादा हरवरी हमने तोट जाएगा बहुत होता है कि सॉफ्ट होता है MEDIUM पड़ने इसे बनाएं कि और ठोड़ा सा बटर डालेंगे इसको हम पल्टे हैं इसलिए हमने और थोड़ा सा बटर डालेंगे यह पूरा टोस्ट जो है बटर से ही बनता है कि चारो तरफ फैला देंगे बटर को अच्छे से पकने दे अच्छे से पकने दे हरवड़ी ना करें एक धर्ये के साथ पकाए बहुत ही अच्छा बनेगा और इतना शादिस बनेगा कि क्या बताऊं दो टो स्पून का सहायता से इसको पल्टे नहीं तो ये तूट जाएगा ये देखिए मैंने दो स्पून ले लिया हूँ अच्छे से तोस्ट खाने में इतना स्वाधिस कि क्या बताऊं हर कोई पसंद करता है हर कोई पसंद करता है लीजिए तयार आपका ब्रेकपास्ट प्रेंच टोस्ट तैयार आपका बहुत ही टेस्टी बनता है मेरा बेटा तो बड़े प्यार से खाता है यह लिजिए तैयार इसके उपर हमने हनी डालेंगे एक टेबल स्पून भरके हनी डाल दीजिए आप चाहे तो ज्यादा से ज्यादा हनी डाल सकते हो बहुत ही हल्दी है बच्चों के लिए तो बहुत ही अच्छा चीज है आप इसको बनाए और खेलाए यह लिजिए हमने धेर सारा हनी डाल दिये हैं तैयार आपका ब्रेकपास् और यह जो टोस्ट है बहुत ही स्वाधिकिष्ट बनता है बहुत ही स्वाधिष्ट क्या बता हूं विडियो अच्छा लगे तो एक लाइक शियर शुक्रेब करेज अगर चैनल में नए हो तो एक सब्सक्राइब जरूर करना और बेल आइकन को दवा देना ताकि नया नोटिफिकेशन आपको मिलती रहें इसको मैं कट करके दिखाऊंगी यह देखिए कितना सॉफ्ट बना है देखिए कितना सॉफ्ट बना है अब भी बना है और इसका अनन्द ले लिजिए आपका फेंच टोस्ट का पहला बाइट मैं ही ले लेती हूँ आप भी रेसीपी सियार किया हूँ आप भी बनाएं और आप भी इसका अनन्द ले अगले अपिसोड में नहीं रेसीपी लेकर आजाओंगी तब तक के लिए बाइट